सो गाइस, बात करते कि अगर आप लोग फ़ोन पे यूज़ करते हैं एंड आप लोग को भी कुछ इस टाइप का एरर आता है जिसमें कि लिखा आता है अनेबल टू प्रोसीड। अगर आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करना चाहते हैं तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो कुछ सॉल्यूशंस हम आप लोग को इस वीडियो में बताने वाले जिससे आप लोग की प्रॉब्लम डेफिनेटली यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। जैसे कि पहला जो सॉल्यूशन है, आप लोग गूगल प्ले स्टोर ओपन करें, then आप लोग को सर्च बार पे क्लिक करना होगा यहाँ पे फ़ोन पे। तो ये आ चुका है फ़ोन पे। और अगर फ़ोन पे में कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपली आप लोग को फ़ोन पे को अपडेट यहाँ पे कर लेना है। इसके बाद दूसरा सॉल्यूशन क्या है, आप लोग अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाइएगा और अगर आप लोग के फ़ोन में सर्च करने का ऑप्शन होगा तो आप लोग सर्च बार पे क्लिक करें और यहाँ पे आप लोग को डेट एंड टाइम सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं डेट एंड टाइम, एंड की जगह आप लोग के फ़ोन में एन भी होगा तो वो भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसे सर्च कर लिए, देखिए डेट एंड टाइम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए आप लोग के फ़ोन में मैनुअल तरीके से आप लोगों ने डेट एंड टाइम को सेटअप किया होगा तो आप लोग को करना क्या पड़ेगा, ऑटोमेटिक डेट एंड टाइम को आप लोग यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, तो ये सॉल्यूशन के माध्यम से भी आप लोग अपना फ़ोन पे की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा सॉल्यूशन क्या है, आप लोग को ऐप्स पे जाना होगा। ऐप्स पे जाने के बाद आप लोग को फ़ोन की सेटिंग्स में ऐप्स पे जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे सर्च करना होगा फ़ोन पे। तो ये आ चुका है फ़ोन पे। Then आप लोग को क्लिक करना होगा स्टोरेज पे। स्टोरेज पे क्लिक करने के बाद आप लोग को डाटा इसका क्लीन करना होगा। डाटा क्लीन करें, फिर से आप लोग ट्राई कर सकते, हो सकता है प्रॉब्लम फिक्स हो जाए। और यहाँ पे आप लोग को परमिशंस मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोग का एसएमएस का जो परमिशन रहता है वो अलाउ रहना चाहिए। Camera, contact, location, SMS, storage, telephone, ये जो परमिशंस रहते हैं ये अलाउ रहना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग को सिस्टम ये कर लेना है। उसके बाद जो भी आप लोग सिम कार्ड यूज़ कर रहे हैं, जिस भी सिम कार्ड का नंबर, जो भी नंबर से आप लोग फ़ोनपे को यूज़ कर रहे हैं, अगर आप लोग उसमें ओटीपी वगैरह भेज रहे हैं तो जो आप लोग का सिम कार्ड रहना रहता है वो चालू रहना चाहिए। ठीक है, जिसमें कि एसएमएस वगैरह आ जाए, रिचार्ज वगैरह उसमें रहना चाहिए, क्योंकि आजकल की जो सिम कार्ड होती है उनमें आप लोग को रिचार्ज की ज़रूरत पड़ती है, तो आप लोग का सिम कार्ड चालू रहना चाहिए। और जितने भी हमने आप लोग को सॉल्यूशंस बताए उसमें से डेफिनेटली आप लोग के फ़ोन में कोई ना कोई सॉल्यूशन हंड्रेड परसेंट काम करेगा। अगर हो सकता है आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स ना हो तो यहाँ पे ही आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट सपोर्ट का, तो आप लोग को कॉन्टैक्ट सपोर्ट पे जो है यहाँ पे कांटेक्ट कर लेना है। बाद में हो सकता है कि वही जो है फ़ोन पे कस्टमर केयर आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स करे। ठीक है, तो ये कुछ सॉल्यूशंस है और कौन सा तरीका आप लोग के फ़ोन में काम किया कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.